हाई फोडीज, आज किचिन मोट आपके लिए एक स्पेशल रेस्पी लेकर आई हैं, आज हम बनाएंगे स्पेशल एक प्रांथा, तो ये देखें, आज हम बना रहे हैं एक प्रांथा, आप देखें कितना बढ़िया बना है ये, आप एक बर इसको खा के देखें, बहुत जी हमने आटा लिया है, गेहूं का आटा है, जो आप घर में जो हम चपाती बनाते हैं, ये वह वहला आटा है, तो इसकी हम छोटी-छोटी लोईएं बनाएंगे, छोटे-छोटे से हम पेड़े बनाएंगे इसके, तो ये देखें, हम इसको डबल रोटी बनाएंगे, हम इ इसको चोटी-चोटी सी रोटी ये बेलेंगे चोटे-चोटे से तो उसके बीच में हम देसी घी लगाएंगे फिर हम इसको बड़ी सी रोटी बनाएंगे तो ऐसे ही हम चोटे दोन्नों जो ये पेड़े हैं इनको हम दो चोटी-चोटी रोटी बना लेंगे देखे फ्रेंड्स यह हमारी दो हमने बेल ली है अब हम इसके अंदर लगाएंगे देसी घी यह देखें आप रिफाइंट ओयल भी लगा सकते हैं पर मैं लगा रही हूँ देसी घी इसमें अब हम दूसरी जो यह हमने चपाती बेली है हम इसके उपर रख देंगे यह देखे और साइट से हम ऐसे दबा देंगे कि ये इसके साथ चिपक जाए सारी, तो ये हमने सारी इसको कर दिया है सेट, तो अब हम एक बड़ी सी रोटी इसकी बना डालेंगे, क्योंकि हमने इसके अंदर एग हमने फिल करना है, तो बड़ी रोटी होगी तो एग इसके अंदर अच् गलास qi अंदर हम दिट करेंगे तो यह एक को मैंने क्रैक कर लिया है तो ऐसके बाद भी आप तो अब हम इसमें डालेंगे टॉमैटो सोस, टॉमैटो सोस के साभ भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, तो अब हम डालेंगे इसमें नमक, यह हैं डालेंगे लाल मिर्ची, और थोड़ा सा हम डालेंगे गराम मसाला, तो अब हमने इनको डाल दिया है तो हम अच्छी तरह से इसको बीट करेंगे देखिए फ्रेंड्स आपके सामने में कितनी इजी-जी रेस्पी लेकर आती हूँ अगर रेस्पी अच्छी लगती है तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करें और अगर आप चैनल पे ने है तो सब्सक्राइब जरूर करें ये देखिए ये हो चुका है हमारा देखिए फ्रेंड्स तवा हमारा गरम हो चुका है अब हमने बड़ी सी रोटी इसके उपर ढाल दी है तो अब हम इसको थोड़ा सा सेकेंगे ये देखिए यहां से थोड़ी सी सीख रही है तो हम इसको पलट देंगे ये देखिए ऐसे हम पलट देंगे तो देखिए फ्रेंड्स हम डबर रोटी इसलिए बनाते हैं कोगि ये साइड से खुल जाती है आप यह देखें यहाँ से अमने डबर रोटी बनाई है और यह साइड से थोड़ी से उपर हो रही है यह हमारी अराम से कुल जाएगी आप सिंगल रोटी बनाते हैं तो उसमें थोड़ा सा कट लगाना पड़ता है तो थोड़ा सा मुश्किल होती है यह खोलने में यह देखे यह आपकी रोटी अराम से पल्टा रख रहे हैं और इसका मुँँ अराम से कुल रहा है जिसके अंदर एग अराम से चला जाएगा यह देखें डबर रोटी का यह फाइदा होता है तो अब हम थोड़ा थोड़ा एग इसमें डालते जाएंगे आप ज़रूरी नहीं यह पूरा एग इसमें डाले तो आप इसको सर्वी स्पून से भी डाल सकते हैं यह रेखें थोड़ा से एक बहार निकलेगा इसका तो यह रेखें अब हम इसको दबा देंगे अभी धेसी घी, उपर से देसी घी लगा रहा है तब भी साइट से निकल रहा हो तो कोई भात नीं, खवराने की शुरत नीं हम इसको अंदर कर देंगे साइट से ये जे देखे हम इसके साथ चिपका रहे है ये ये एक हमारा पका वह ही मिलेगा तो ये देखें यह हो चुका है यह हमारा हमने देसी घी लगा दिया है अभी हम इसको पलट देंगे देखें फ्रेंड्स अब हम इसको पलट दिया है यह देखें यह ऊपर थोड़ा सा जो नीचे एग था यह ऊपर नजर आ रहा है तो हम दोनों साइड से अच्छी तरह देसी घी लगाएंगे रोटी को अच्छी तरह से पकाएंगे फिर हम यह देखना आपको यह तब पता चलता यह रोटी हमारी बन गई है यह जो अंदर का एग यह फुल जाता है फुलने के मोटी यह जो रोटी है वो आपकी मोटी हो जाती है यह देखें कितना बड़िया आपका एग प्रांठा रेडी हो गया है अब हम इसको कटर से पीजा की तरह हम इसको कट कर देंगे यह अब हमने प्लेट में सॉस लगा दी है और हम एक के करके यह पीजा शेप में जो हमने रोटी काटी है यह रख देंगे एग प्रांठा हमारा यह देखें फ्रेंड्स कितना बड़िया हमारा प्रांठा रेडी हुआ है आप इसमें चीज भी डाल सकते हैं उपर डाल सकते हैं नीचे डाल सकते हैं जैसे आपका बन करता है वैसे चीज को यूज कर सकते हैं जैसे बचे कई बड़ी प्रांठी नहीं खाते हैं कई बड़ कर दो कर दो, तो कि अच्सके को अबना कुछ क्यों दो.